नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर मैं pf से रिलेटेड पूरी प्लेलिस्ट लेकर के आया हूँ आप लोगों के लिए। मैंने बहुत से वीडियोज़ बनाए हैं pf से रिलेटेड, जहाँ पर मैंने pf से रिलेटेड आपको हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन लगभग बता दिया है। फिर भी कोई यदि आपका सवाल रह जाता है, कोई कमेंट यदि आप करते हैं तो उसका रिप्लाई भी मैं देता हूँ, या मुझे ज़रूरत पड़ती है तो स्पेशली मैं आपके एक कमेंट को लेकर के एक वीडियो बना कर भी दे देता हूँ। तो यदि आपका भी कोई कमेंट है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई आपको जरूर दूंगा। बाकी यदि आप डायरेक्ट हमसे जुड़ना चाहें तो नीचे इंस्टाग्राम आईडी आपको मिल रही है या डिस्क्रिप्शन में आपको इंस्टाग्राम का लिंक मिल रहा है, वहाँ पर जाकर के आप डायरेक्ट हमसे इंस्टाग्राम पर बात भी कर सकते हैं या आप चाहें तो एसएमएस भी कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई आपको तुरंत ही दूंगा। बाकी आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि यदि आप अपने pf में आपका अकाउंट है और वहाँ पर जो नाम है, आपका जो नाम लिखा हुआ है उसके स्पेलिंग में या पूरे नाम में आपके आधार से मैच न होने की वजह से आपका आधार सीडिंग में प्रॉब्लम आ रहा है। कहने का मतलब है यदि आपके pf account में जो नाम है और आपके आधार कार्ड में जो नाम है या आपके बैंक, बैंक पासबुक में जो नाम है वो अलग-अलग हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना है, मैं यहाँ पर पूरा डिटेल आपको बताऊंगा कि ये नाम आप किस तरीके से एक जैसे कर सकते हैं आ, बिना कहीं दूसरी जगह जाए हुए। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं, आपको pf ऑफिस के चक्कर नहीं लगाने, आपको कहीं नहीं जाना है, आपको सिर्फ अपने घर बैठ करके अपने मोबाइल से, अपने लैपटॉप से ये सभी काम आप आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको जरूर ही पसंद आएगा, जानकारी भी ज़बरदस्त लगेगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अन्य दोस्तों को शेयर करके उनको भी इसके बारे में आप जानकारी दे सकते हैं। फिलहाल चलिए हम आपको बताते हैं कि आपको इसके लिए क्या करना है। दोस्तों सबसे पहले तो यदि आपका बैंक अकाउंट और आधार कार्ड में नाम मिसमैच है, ओके, आपके आधार में नाम दूसरा है और बैंक अकाउंट में नाम दूसरा है, तब आपको वहाँ पर क्या करना है, आपको अपने बैंक अकाउंट का जो नाम है उसको चेंज कराने की ज़रूरत है और वो नाम आपका ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। जैसा नाम आपके आधार कार्ड में है बिल्कुल वही नाम आपका आपके बैंक अकाउंट में ऑटोमेटिक हो जाएगा। इसके लिए आपको कोई अलग से डॉक्यूमेंट भी नहीं लगाने हैं सिवाय आधार कार्ड और पैन कार्ड के। उसके बाद में जब आपका आधार और बैंक का पासबुक दोनों नाम एक जैसे हो जाते हैं तब बात आती है आपके अकाउंट, जो pf account है वहाँ की। तो pf में यदि आपका नाम मिसमैच है आपके आधार से, तब आपको क्या करना है, वही तरीका मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो ये काम करने के लिए आप चाहें तो अपने मोबाइल के ब्राउज़र से भी कर सकते हैं या आप चाहें तो लैपटॉप से भी कर सकते हैं। फिलहाल मैं आपको लैपटॉप से बताता हूं, जिससे कि बड़ी स्क्रीन में मैं आपको लाइव वीडियो अच्छी तरह से समझा सकूं। तो चलिए हम आपको लेकर चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और वहां पर आपको हम बताते हैं कि आप किस तरीके से अपने pf account के किसी भी कैंडिडेट का नाम आप बदल करके बिल्कुल वैसा किस तरीके से करेंगे जैसा कि आधार कार्ड में है। और ये बात भी मैं आपको क्लियर बता दूं कि आप नाम चेंज तभी कर सकते हैं या वही नाम आप कर सकते हैं जो कि आपके आधार में है। ओके, तो चलिए हम चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और आपको लाइव वीडियो में समझाते हैं कि क्या नाम है और क्या होना चाहिए। Let's go. अब यहाँ पर देखें तो हमने एक अकाउंट अपना लॉगिन किया है। इस अकाउंट के लॉगिन करने के बाद आप ऊपर की तरफ देखें तो यहाँ पर जो लिखा है यूएन नंबर, यूएन नंबर में आपको कोई दिक्कत नहीं, जैसे मैंने आपको बताया है नाम में। तो आप देखिए यहाँ पर कितनी चीज़ें चेंज कर सकते हैं। आप अपने नाम को चेंज कर सकते हैं, आप अपनी डेट ऑफ बर्थ को चेंज कर सकते हैं और जो जेंडर है इसको भी चेंज कर सकते हैं। तो ये तीन काम आप आसानी से कर पाएंगे और एक ही साथ में आप कर पाएंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि ये देखिए जो नाम लिखा है और जो दूसरा नाम है वो ये है। हमें नाम में करेक्शन क्या करना है, मैं आपको यहाँ पर हाईलाइट करके शो करता हूँ। थोड़ा मैं इसको स्क्रॉल कर दूँ इस तरफ। अब आप देखिएगा, अब आप देखिए यहाँ पर जो नाम है ये नाम रहा ए वी डी, तो यहाँ पर भी आप मैच करिएगा ए वी डी। उसके बाद में यहाँ पर आप देखिए तो ये एच लिखा हुआ है, जबकि इस नाम में डी के बाद में एच नहीं है। ओके, तो यहाँ पर हमें वही एच करना है। उसके बाद में आप यहाँ पर देखिए तो V E R M A लिखा है, जबकि यहाँ पर K U M A R लिखा है। तो ये नाम में हमें करेक्शन करना होगा, ये नाम में हमें चेंजिंग करनी पड़ेगी। तो चलिए हम यही काम करते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले तो इस पीडीएफ फाइल को कर देते हैं बंद, या यूँ कहें कि डायरेक्ट हम आते हैं। सबसे पहले तो आपको क्या करना है कि आपको अपने pf account में लॉगिन होना है। ओके, लॉगिन करने का तरीका मैंने अन्य वीडियोज और बनाए हैं, उनमें आप देख लीजिए। फिलहाल तो यदि आप pf से रिलेटेड कोई काम करते हैं तो आपको जरूर ही जानकारी होगी। बाकी यदि आप यहाँ पर लॉगिन होकर के आते हैं, लॉगिन होकर आने के बाद यहाँ आप आएंगे मैनेज में, और मैनेज में आने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है बेसिक डिटेल्स। इस बेसिक डिटेल्स के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जब आप बेसिक डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आप ऊपर की तरफ देखेंगे। आ, पहले तो मैं आपको थोड़ा जूम करके शो करूं जिससे कि आपको अच्छी तरह से स्क्रीन पर समझ में आ सके। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर मैं इसको रोकता हूँ। ओके, देखिए यहाँ आधार नंबर, ओके, तो आधार नंबर यहाँ पर नहीं मौजूद है। ओके, तो हमें ये आधार क्या करना है, यहाँ पर इंटर आधार नंबर, तो यहाँ पर हमें आधार नंबर एंटर करना है। नाम यदि आप देखें तो नाम आपका ये यहाँ पर दिया गया है। यदि आपको इस नाम को चेंज करना है तो जो नाम रखना है वो नाम आप यहाँ पर रख दीजिएगा। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर दी गई है, यदि इसको चेंज करनी है तो डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पर रख सकते हैं। जेंडर में आप देखें तो मेल है, यदि आपको गलती से मेल फीमेल मिस्टेक हो गई तो यहाँ से आप इसको बदल सकते हैं। बाकी आप कहाँ पर इस अपनी रिक्वेस्ट को सबमिट करना चाहते हैं, किसके पास, तो आप अपने एम्प्लॉयर को चेक करेंगे तो यहाँ पर जहाँ जहाँ भी आपने काम किया होगा वो सभी एम्प्लॉयर की लिस्ट आ जाएगी। लेकिन यहाँ पर इस कैंडिडेट ने सिर्फ एक ही जगह पे काम किया है तो वही एक कैंडिडेट की यहाँ पर लिस्ट आ रही है, तो इसके पास ही ऑटोमेटिक यहाँ पर सबमिट हो जाएगा। लेकिन यहाँ नीचे की तरफ आप देखें तो नोट में जो एक लाइन लाइन यहाँ पर मेंशन की गई, इसको आप अच्छी तरह से देख लीजिएगा। Note changes requested should be as per Aadhaar, तो आपके आधार में जो नाम है बस चेंज उन्हीं में किया जा सकता है। अब यहाँ हमने जैसे कि आधार नंबर एंटर कर लिया, उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है। ओके, आप डायरेक्ट अपडेट पे क्लिक करेंगे। यहाँ अपडेट पर जब आप क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे आधार नंबर यहाँ पर मैंने ये मेंशन कर दिया है। ये एक तरह से आप देखें तो मैं केवाईसी भी यहाँ पर आधार नंबर की केवाईसी भी अपडेट हो रही है। उसके बाद में नाम में जो करेक्शन करना है वो नाम में भी यहाँ पर करेक्शन हुआ जा रहा है। डेट ऑफ बर्थ तो मैं जैसी है वैसी ही रहेगी, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद में येस पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर पूछ पूछा जा रहा है कि यदि आप यहाँ पर चेंज क्या वाकई में करना चाहते हैं, यदि हाँ तो येस कर दीजिए।
अब यहाँ आप देखिए इंटिटी अवेलेबल डिटेल्स, तो ये जो डिटेल है, ये नाम जो है ये पहले से मौजूद है। अब हमें करना क्या है, हमें ये वाला नाम यहाँ पर करना है। ओके, आधार पहले से मौजूद ही नहीं था, अब हमें ये आधार यहाँ पर अपडेट करना है। अब ये क्या हुआ है कि pending for pending at employer, तो यहाँ पर एम्प्लॉयर जो है, जो आपका ठेकेदार था या जिसके पास आप काम कर रहे थे, जिसने pf account आपका बनवाया था, तो वो कैंडिडेट के पास आपका ये स्टेटस अभी यहाँ पर पेंडिंग दिखा रहा है। तो दो या तीन दिन के अंदर वहाँ से जैसे ही अप्रूवल हो जाता है तो ये आपका ऑटोमेटिक अप्रूव्ड हो जाएगा। ऊपर की तरफ देखें तो यहाँ पर लिख करके डायरेक्ट आ रहा है चेंजेस रिक्वेस्ट सेव्ड सक्सेसफुली। अब आपकी ये जो रिक्वेस्ट है ये चेंज करने की ये सक्सेसफुली यहाँ पर सबमिट कर दी गई है, आपका आपका यहाँ पर कोई भी इशू नहीं आने वाला है। तो दोस्तों उम्मीद है कि ये जो जानकारी मैंने आप लोगों को दी है बहुत ही ज़बरदस्त है, वीडियो आप लोगों को जरूर ही पसंद आया होगा। जानकारी अच्छी लगी है, आप इसी तरह की जानकारी आगे भी यदि पाते रहना चाहते हैं तो हमसे जुड़िए। जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसको क्लिक कर लीजिए। पड़ोस में बेल आइकन आएगा, आप उसको भी दबा लीजिएगा, जिससे कि अगला वीडियो में जैसे अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाए। और ये बिल्कुल फ्री है, आप सब्सक्राइब कर लीजिए, कोई चार्ज नहीं करता है। बाकी इस वीडियो से रिलेटेड यदि आपका कोई सवाल, कोई कमेंट यदि रह गया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में ही बताया है, आप कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए या डायरेक्ट इंस्टाग्राम पे हमसे संपर्क कर सकते हैं। मैं आपके क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करूँगा और मुझे उम्मीद है कि आपके जो भी क्वेश्चन आएंगे उनके मैं आंसर भी आप लोगों को दे पाऊँगा। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतनी ही जानकारी थी जो कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी है। वीडियो को लाइक कर दीजिए। हम आपको मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ कल ही। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।